दोस्तों नमस्कार। वर्ल्ड कप हॉकी में अब भारत का रविवार को मुकाबला होगा इंग्लैंड से। जी हां, ये दूसरा मुकाबला है भारतीय टीम का। पहले मुकाबले में भारतीय टीम ने पराजित किया था, आ, बहुत ही शानदार प्रदर्शन करते हुए दो शून्य से भारत ने पराजित किया था Spain को। और अब इंग्लैंड की टीम है, इंग्लैंड ने पहले मुकाबले में वेल्स को पांच शून्य से हराया है। और यहां पर हम ये आपको बता दें कि रैंकिंग में अगर देखें तो इंग्लैंड की रैंकिंग भारत से बेहतर है। पूल डी का ये मुकाबला होगा और छठे नंबर पर है भारतीय टीम एफआईएच रैंकिंग में, और वहीं पांचवें नंबर पर है इंग्लैंड की टीम। Graham Reid जो कि भारतीय टीम के कोच हैं, उन्होंने बहुत ही सावधान किया है भारतीय टीम को, एहतियात बरतने के लिए कहा है। और उन्होंने कहा है कि इंग्लैंड की टीम Spain से ज़्यादा मुश्किल टीम है। हम आपको याद दिला दें कि प्रो हॉकी लीग का आयोजन जो किया गया था उसमें एक मौके पर इनका मुकाबला तीन तीन से बराबरी पर रहा था और दूसरे मुकाबले में भारतीय टीम ने इंग्लैंड को चार तीन से पराजित किया था। और कॉमनवेल्थ गेम्स में भी बहुत ही जबरदस्त संघर्ष देखने को मिला था दोनों टीमों के बीच। एक समय भारतीय टीम तीन शून्य से बढ़त बनाए हुए थी, लेकिन उसके बावजूद भारत मुकाबला जीत नहीं सका था और मुकाबले का परिणाम रहा था चार चार, क्योंकि पहले तीन शून्य की बढ़त, उसके बाद भारत ने गोल खाने का सिलसिला शुरू हुआ, भारतीय टीम के खिलाफ गोल हुए और उसके बाद जो है स्कोर चार दो हो गया। तब उम्मीद जगी कि भारत जो है दो जो गोल की बढ़त है उसको बरकरार रखने में कामयाब हो पाएगा, लेकिन ऐसा हो ना सका और मुकाबला चार चार से बराबरी पर समाप्त हुआ। और अब हरमनप्रीत जो कि भारतीय टीम के कप्तान हैं, वो उनके लिए पिछला मुकाबला बहुत अच्छा नहीं रहा था। पांच पेनल्टी कॉर्नर भारत को मिले थे, एक पेनल्टी स्ट्रोक मिला था और सभी मौके बेकार गए थे और एक मौके पर गोल जरूर हुआ था, लेकिन वो भी हरमनप्रीत की जो हिट थी पेनल्टी कॉर्नर पर ड्रैग फ्लिकर के तौर पर, और उसे रोक लिया गया था और उस पर गेंद रिबाउंड हुई थी, जिस पर अमित रोहिदास ने अपना मौका ताड़ा था और गोल करने में वो कामयाब रहे थे। उन्होंने बहुत ही साफ तौर पर कहा है हरमनप्रीत ने कि पेनल्टी कॉर्नर जुटाना और उन्हें गोल में बदलना बहुत ही अहम रहेगा इस मुकाबले में और हम इस कला में बेहतर हैं, इंग्लैंड से बेहतर हैं, उन्होंने कहा। और वहीं पांच पेनल्टी कॉर्नर, एक पेनल्टी स्ट्रोक जो भारत ने गंवाया है, अब वो गलतियां भारत को, उन गलतियों से बचना होगा। वो तो कहते हैं ना, अंत भला तो सब भला। भारतीय टीम जीत गई, तमाम कमियां भारत की ढकी रह गईं और दबाव किसी तरह का नहीं है, हरमनप्रीत ने कहा है भारतीय टीम पर। और प्लान एग्जीक्यूट किया हमने, जैसा हमने सोचा था उसको एग्जीक्यूट किया मैदान में। और हम आ, उन्होंने साथ ही आ, कहा कि टीम एफर्ट जो है वो बहुत ज़रूरी होती है हॉकी के खेल में, और वही टीम एफर्ट की वजह से हम लोग जीते। और हम आपको याद दिला दें कि कृष्ण पाठक जो भारतीय टीम के गोलकीपर हैं, उन्होंने चौथे क्वार्टर में बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया था, जब अभिषेक भारतीय टीम के फॉरवर्ड पीला कार्ड दिखाए जाने के फलस्वरूप उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था और उसके बाद उन्होंने दो निश्चित गोल रोके थे बहुत ही शानदार तरीके से। और क्राउड सपोर्ट भी था और वही क्राउड सपोर्ट भारत के लिए बहुत ही प्रेरणादायक साबित हो सकता है इंग्लैंड के खिलाफ मुकाबले में। ये आप यकीन मानिए, भारत ने अगर ये मुकाबला जीता तो क्वार्टर फाइनल की जगह करीब करीब पक्की हो जाएगी भारतीय टीम की, बिल्कुल पक्की हो जाएगी, क्योंकि एक टीम हर ग्रुप से पहुंचेगी क्वार्टर फाइनल में और दूसरी टीम जो है हर पूल की, उसका फैसला होगा। सेकंड और थर्ड टीम क्रॉसओवर खेलेगी और उसके बाद कई मैचों के बाद जाकर दूसरी टीम का निर्धारण होगा क्वार्टर फाइनल के लिए हर पूल से। तो इस तरह से अब आज के जो अगर मुकाबलों की बात करें तो नीदरलैंड ने, जो कि खिताब की प्रबल दावेदार है, मलेशिया को पराजित किया तीन शून्य से ग्रुप सी के मुकाबले में और दूसरा मुकाबला न्यूजीलैंड और चिली के बीच खेला गया। यहां पर तीन एक से विजयी रही न्यूजीलैंड की टीम, जो कि पूर्व ओलंपिक चैंपियन भी रह चुकी है बहुत अरसे पहले, लेकिन अब उसे अपनी ग्लोरी, अपनी जो है इमेज को फिर से बरकरार रखना है तो लगातार अच्छा प्रदर्शन करना ही होगा। फिलहाल आप कितना इत्तेफाक रखते हैं Graham Reid की इस बात से कि इंग्लैंड मजबूत प्रतिद्वंदी है या भारत वही कमाल करेगा जो प्रो हॉकी लीग के दूसरे चरण में भारत ने कायम किया था, चार तीन से इंग्लैंड को पराजित किया था। अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।